नमस्कार मित्रों, उड़ते उड़ते हमारे सूत्रों से हमें खबर आ रही है कि फ्री फायर को इंडिया में परमानेंटली बैन कर दिया गया है। फ्री फायर फैंस हुए नाराज, बोला नरेंद्र मोदी को छोड़ के ऐरे गहरे नत्थू गहरे किसी को भी वोट दे देंगे, चाहे वो राहुल गांधी ही क्यों ना हो, लेकिन मोदी को वोट नहीं देंगे।
मज़ा आया।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
तो मित्रों, जहां पे फ्री फायर प्लेयर्स बहुत ज्यादा दुखी है, नाराज है, वहीं बीजीएमआई प्लेयर्स की बात करी जाए तो वो बहुत खुश नजर आ रहे हैं और फ्री फायर वालों के मजे ले रहे हैं, क्योंकि जब पबजी बैन हुआ था इंडिया में तो फ्री फायर वालों ने भी बहुत ज्यादा मजे लिए थे पबजी प्लेयर्स के। तो अभी यहाँ पे कर्मा ने अपना खेल दिखाया और बाजी को पूरी तरीके से पलट दिया है। और मित्रों, मोदी सरकार ने यहाँ पे ना सिर्फ फ्री फायर को बैन करा है, इसके अलावा और भी बहुत सारे चाइनीज ऐप्स को बैन करा गया है, जिसमें सबसे ज्यादा चर्चित है बूटी कैमरा। मतलब ये कि निब्बा निब्बे को फिल्टर यूज करने के लिए अभी दूसरा ऐप ढूंढना पड़ेगा, लेकिन ये मोदी जी ने बहुत गलत कर दिया। मतलब वैलेंटाइन डे के दिन ही इतना बड़ा सदमा दे दिया। अब यार निब्बा निब्बी एक दूसरे की शकल नहीं देख पा रहे बिना फिल्टर के, और इसकी वजह से बहुत लोगों के ब्रेकअप तक हो चुके हैं। खैर मित्रों, मेन मुद्दा ये नहीं है, मेन मुद्दा ये है कि क्या यहाँ पे फ्री फायर का भी कोई इंडियन वर्जन आने वाला है जैसे हमारा बीजीएमआई है, एंड अगर नहीं आता तो फ्री फायर प्लेयर्स फिर क्या करने वाले हैं? क्या वो लूडो खेलने वाले हैं या फिर वो खेलने वाले हैं डॉक्टर ड्राइविंग?
अबे साले।
नहीं मित्रों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैं यहाँ पे इस वीडियो में फ्री फायर को रोस्ट कर रहा हूँ। अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है तो तुम अपनी सोच बदलो। वैसे मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में डिस्क्लेमर नहीं दिया था, लेकिन अभी दे देता हूँ। इस वीडियो के माध्यम से मैं किसी को भी किसी भी तरह का ठेस नहीं पहुंचाना चाहता हूँ, और अगर किसी को ठेस पहुंच रहा है तो बरनोल खरीद के लगा लो। तो मित्रों, अब मुद्दा ये आता है कि क्या हमारे clash Of Clans को भी नियर फ्यूचर में इंडिया में बैन करा जाएगा, क्योंकि टेंसेंट के साथ जिस भी गेम का शेयर था उस गेम को हमारे कंट्री में बैन करा जा रहा है। जैसे पबजी का शेयर था टेंसेंट के साथ, पबजी को बैन करा गया, उसका इंडियन वर्जन खैर आ गया है। फ्री फायर का यहाँ पे टेंसेंट के साथ शेयर था, उसको भी यहाँ पे बैन कर दिया गया है। एंड Clash Of Clans का भी थोड़ा बहुत यहाँ पे टेंसेंट के साथ शेयर है, तो मे बी इन फ्यूचर ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि हमारे Clash Of Clans को भी इंडिया में बैन कर दिया जाए, क्योंकि टेंसेंट या फिर जो भी चाइनीज कंपनी है उसका किसी भी ऐप के साथ किसी भी तरह का यहाँ पे लिंक है तो उस ऐप को कंट्री हमारे कंट्री में बैन करा जा रहा है। तो मे बी इन फ्यूचर हमारा Clash Of Clans भी बैन हो सकता है। लेकिन भैया अभी सही चल रहा है, मस्त चल रहा है, तो अभी मस्त मजे से खेलो। और जितने भी फ्री फायर के प्लेयर्स हैं, मतलब जो थे, अब तो फ्री फायर रहा नहीं, तो जितने भी थे जो पहले Clash Of Clans खेलते थे एंड वापस से गेम में आना चाहते हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे सेट करना, क्योंकि Clash Of Clans से रिलेटेड हर वीडियो तुम्हें इस चैनल पे देखने को मिलेगी। बाकी गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो जरूर से लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना एंड सब्सक्राइब नहीं करा जिसने कर लेना। चलो मिलता है बहुत ही जल्दी न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए take care and peace out.
I gave you my heart.